हेलो स्टूडेंट, मैं आपका टीचर सुशील और आप देख रहे हैं Curve Design Center का हिंदी YouTube चैनल। आज के Photoshop के वीडियो में हम Content Aware Tool के बारे में बात करेंगे। अगर आपने Photoshop पहले से यूज़ किया हुआ है तो आपको पता होगा Content Aware Tool का यूज़ हम स्पॉट्स को रिमूव करने के लिए करते हैं, लेकिन इस वीडियो के अंदर हम इस टूल के और भी काफ़ी सारे यूजेस के बारे में बात करेंगे। I hope आपको उन ऑप्शंस के बारे में पहले से पता नहीं होगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ इमेजेस ओपन की हुई हैं और सबसे फर्स्ट वाली इमेज जो कि आप देख रहे हैं इसमें कुछ बर्ड हैं और मैं इस वाले बर्ड को रिमूव करना चाहता हूँ, या आप कह सकते हैं कि मैं इसको मूव करके यहाँ पर प्लेस करना चाहता हूँ। तो इस काम के लिए आप Photoshop में काफ़ी सारे टूल्स यूज़ कर सकते हैं, जैसे क्लोन स्टैम्प टूल हो गया, पैच टूल हो गया, इनसे भी आप ये काम कर सकते हैं। लेकिन हम Content Aware Tool का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैं इस लेयर को अनलॉक कर लेता हूँ। उसके बाद Content Aware Tool आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जहाँ पर स्पॉट हीलिंग ब्रश टूल होता है, उसमें फोर्थ नंबर पे आपको ये टूल मिल जाता है। इस पर क्लिक करेंगे और इसका नाम है Content Aware मूव टूल। तो इसका मतलब कि आप इसे किसी भी इमेज के पार्ट को सेलेक्ट करके मूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक सिलेक्शन बना लेता हूँ। जैसे कि आप लेसो टूल से सिलेक्शन बनाते हैं, वैसे ही आप इससे भी सिलेक्शन बना सकते हैं। उसके बाद आपको जैसे इसको कहाँ पर मूव करना है वहाँ पर उसे क्लिक एंड ड्रैग करके मूव कर सकते हैं। और मूव करने के अलावा आपको यहाँ पर कुछ कंट्रोल पॉइंट्स देखने को मिल रहे हैं। इन कंट्रोल पॉइंट्स का यूज़ करके आप इसे स्केल डाउन कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। तो ये सारे काम भी आप साथ के साथ कर सकते हैं, लेकिन दूसरे टूल में इस तरीके के काम नहीं होते हैं। अभी आप देखेंगे ये जो ओरिजिनल बर्ड की इमेज है वो भी आपको दिखाई दे रही है और Content Aware Tool से एक और बर्ड की इमेज क्रिएट हो गई है, लेकिन आपको यहाँ पर कोई नई लेयर देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन आप फिर भी इसको अभी भी मूव कर सकते हैं जब तक आप अप्लाई नहीं करते हैं। एक बार आप अप्लाई कर देंगे तो ये इमेज इस लेयर से मर्ज हो जाएगी और यहाँ पे आप देखेंगे जो ओरिजिनल बर्ड वाली प्लेस थी वो एकदम फिल हो गई है, सेम उसी तरीके के बैकग्राउंड कलर के साथ। और यहाँ पर आपको कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप यहाँ पर भी देखें तो जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी मैच कर रहा है। आपने जो ऑब्जेक्ट मूव किया है अगर उसका बैकग्राउंड इमेज के बैकग्राउंड से मैच नहीं करता है, उसके लिए यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि स्ट्रक्चर और कलर। इन पर आप क्लिक करें और यहाँ से आप स्ट्रक्चर की वैल्यू थोड़ी सी इंक्रीज करेंगे, जिससे कि आप देखेंगे जो पैटर्न है वो ऐड हो जाएगा या रिमूव हो जाएगा जो वैल्यूज़ आपने ली हुई हैं उसके हिसाब से। अगर इस स्ट्रक्चर वैल्यू को, जो कि इसका मैक्सिमम नंबर सेवन है, वहाँ तक कर देते हैं तो कोई भी चेंज नहीं होगा। जैसा कि यहाँ से इमेज पिक हुई थी सेम वैसे ही यहाँ पर प्लेस हो जाएगी। तो इसकी वैल्यू आपको कम करनी है।
तो मैं अराउंड थ्री रखता हूँ। अब देखेंगे इसका जो कलर की डेंसिटी थी, जो पैटर्न थी, वो थोड़ा सा कम हो गया है। मुझे लगता है कि इसको थोड़ा सा और कम करना चाहिए। मैं टू पर कर देता हूँ इसको। उसके बाद हम कलर भी थोड़ा सा इंक्रीज करते हैं, जैसे कि कलर मैच हो जाएगा। तो मैं कलर को करीबन फोर या फाइव के अराउंड रखता हूँ। तो आप देखेंगे इसके बर्ड के चारों तरफ जो एक ब्राइटर स्काई आ रहा था, यहाँ से जब हमने पिक किया था वो हट चुका है और वो काफ़ी हद तक मैच हो चुका है। इसके बाद आप यहाँ से थोड़ा बहुत इन वैल्यूज़ को चेंज कर सकते हैं जो कि स्ट्रेंथ की दी हुई है यहाँ पर, तो बिल्कुल परफेक्ट मैच हो जाएगा। अब आप चाहें तो कंट्रोल डी प्रेस कर सकते हैं या बाहर क्लिक करके इस सिलेक्शन को हटा सकते हैं। तो ये था कंटेंट अवेयर मूव टूल। इसके अलावा इसके अंदर एक और फीचर दिया हुआ है जिसके अंदर एक्सटेंड ऑप्शन है। इसमें आपकी ओरिजिनल ऑब्जेक्ट भी रहता है और जो कॉपी क्रिएट की हुई होती है वो भी रहती है। उसको करने के लिए आपको यहाँ पर मूव की जगह पर एक्सटेंड सेलेक्ट करना है जो कि सेकंड ऑप्शन है, और एक्सटेंड पर क्लिक करके जब आप सिलेक्शन बनाते हैं इस तरीके से, सिलेक्शन बनाने के बाद मैं इसको मूव करूँगा जैसे हमने लास्ट टाइम मूव किया था। उसके बाद चाहें तो आप इसको थोड़ा बहुत स्केल कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे आप देखेंगे कि ये ओरिजिनल बर्ड भी है और जो आपने कॉपी बनाया वो भी है, और जो वैल्यूज़ हमने लास्ट टाइम यूज़ की थी उनकी वजह से इसका जो आउटर एरिया है वो बैकग्राउंड इमेज के साथ मर्ज हो गया है। तो हमने देखा कंटेंट अवेयर मूव टूल के अंदर दो ऑप्शन दिए हुए हैं। बाय डिफ़ॉल्ट मूव सेलेक्टेड होता है, आप चाहें तो एक्सटेंड भी कर सकते हैं। इससे हमारा काफ़ी टाइम सेव हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको इस तरीके के Photoshop के वीडियोस मिलते रहें। अगर आप Photoshop सीखना चाहते हैं तो आई बटन पर क्लिक करके मेरा Photoshop का कोर्स देख सकते हैं। चलिए अब हम अपने वीडियो पर वापस आते हैं और यहाँ पर हमने देखा कि एक्सटेंड का यूज़ करके हमने इसकी एक कॉपी क्रिएट कर ली है और ये बैकग्राउंड से काफ़ी अच्छी तरीके से मैच हो गई है। उसके बाद आप चाहें तो कंट्रोल डी प्रेस कर दें या बाहर क्लिक कर दें, जैसे कि ये डी सेलेक्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं अपनी सेकंड इमेज के ऊपर और इसके अंदर आप देख रहे हैं कि एक लैम्प बना हुआ है यहाँ पर और इसकी शेडो यहाँ पर आ रही है। तो ये देखने में काफ़ी अच्छा नहीं लग रहा है, जो कि इमेज का एक पूरा लुक है उसको ख़राब कर रहा है। Content Aware Tool का यूज़ करके आप इस शेडो को और इस लैम्प दोनों को बड़े ही ईजी वे में हटा सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप इस तरीके से सिलेक्शन बना लें इसके बिल्कुल पास से। उसके बाद हमें जाना है एडिट मेन्यू में।
फिल। इसका कीबोर्ड शॉर्टकट होता है शिफ्ट बैक स्पेस, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ ड्रॉप डाउन में आप देख लें कि कंटेंट अवेयर सेलेक्टेड हो। यहाँ ऑप्शंस के अंदर एक चेकबॉक्स दिया हुआ है कलर अडेप्टेशन, ये सेलेक्टेड होना चाहिए। इससे क्या होगा कि जो इस एरिया के अंदर टेक्सचर फिल होगा उसका कलर काफ़ी हद तक मैच करेगा। उसके बाद ओके बटन पर क्लिक करें और जैसे ही आपने क्लिक किया तो इसने इस एरिया को फिल कर दिया और आप देखेंगे पैटर्न काफ़ी अच्छी तरीके से मैच हो रहा है। अगर आप इसी काम को किसी दूसरे टूल से करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा और आपको पैटर्न्स मैच करने का काफ़ी ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये काम इसने बड़े ही ईजी वे में क्लिक करते ही कर दिया है। अब हम देखते हैं Content Aware Tool के अंदर आप स्केलिंग ऑप्शन किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक इमेज ली हुई है। इसके अंदर आप देखेंगे एक ट्री बना हुआ है और यहाँ पर स्टोन्स रखे हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा ग्राउंड और स्काई देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले मैं इस इमेज को अनलॉक कर लेता हूँ। उसके बाद अगर आप इसे स्केल करते हैं, जैसे कि मुझे स्केल डाउन करना है तो मैं मूव टूल चूज़ करता हूँ और इन कंट्रोल पॉइंट से मैं इस तरीके से स्केल डाउन करता हूँ। अभी ये इमेज यूनिफॉर्म स्केल हो रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप शिफ्ट की को प्रेस करके और इस तरीके से स्केल करेंगे तो आप देखेंगे कि इमेज के अंदर जो मेन हमारा ऑब्जेक्ट है, जैसे ट्री और ये स्टोन से कुछ यहाँ पर एक हाउस टाइप से बना हुआ है, तो वो देखेंगे कि काफ़ी स्क्वीज़ हो रहा है, स्ट्रेच हो रहा है। अगर आप इस तरीके से करेंगे तो इससे ओवरऑल हमारी इमेज जो है वो ख़राब हो जाती है। तो हम इस तरीके से स्केल नहीं करेंगे। मैं इसको कैंसिल करता हूँ। और इसके अलावा हमारे पास दूसरा टूल होता है क्रॉप टूल, उससे हम क्रॉप कर सकते हैं, लेकिन इससे हमारी जो इमेज का एक्स्ट्रा एरिया होता है वो कट जाता है। ये एक्चुअल में स्केल नहीं है, हमने आर्ट बोर्ड को क्रॉप कर दिया है तो जो एक्स्ट्रा एरिया था वो कट जाता है। तो इस तरीके से हमें नहीं करना, हमें पूरी इमेज को स्केल डाउन करना है। और साथ के साथ हमें ये भी ध्यान रखना है जो कि हमारा मेन कंटेंट है वो ख़राब ना हो। तो मैं कंट्रोल जेड प्रेस करता हूँ। इसके लिए कंटेंट अवेयर का एक स्पेशल टूल है जो कि आपको एडिट मेन्यू के अंदर देखने को मिलेगा, कंटेंट अवेयर स्केल। इस पर आप क्लिक करें, इसका कीबोर्ड शॉर्टकट काफ़ी बड़ा है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद जब आप इसे क्लिक एंड ड्रैग करके इस तरीके से स्केल डाउन करेंगे तो आप देखेंगे कि इमेज का पार्ट डिलीट नहीं हो रहा है। जो क्लाउड यहाँ पर हैं वो नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, जो क्लाउड यहाँ पर हैं वो नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, इस तरीके से। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि इस इमेज के जो मेन ऑब्जेक्ट हैं जहाँ पर डिटेलिंग ज़्यादा है उसके ऊपर बहुत कम इफेक्ट आ रहा है और बाकी का एरिया जो है इस तरीके से ओवरलैप हो रहा है, इसको आप बहुत ज़्यादा कर देंगे तो डिटेलिंग ख़राब हो जाएगी, लेकिन आप फिर भी देखेंगे कि हम मैंने इसको काफ़ी ज़्यादा स्केल डाउन कर दिया, लेकिन मेन डिटेलिंग जो है वो काफ़ी हद तक एज इट इज़ है। अगर आप अपनी इमेज के मेन जो ऑब्जेक्ट है उसको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं स्केलिंग से, तो उसके लिए यहाँ पर आपको प्रोटेक्ट और एक ड्रॉप डाउन लिस्ट देखने को मिल जाती है, लेकिन इसके अंदर कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो इसको कैसे यूज़ करेंगे वो देख लेते हैं। सबसे पहले मैं इसको कैंसिल करता हूँ और प्रोटेक्ट वाला ऑप्शन यूज़ करने के लिए पहले आपको एक सिलेक्शन बनाना है। तो आप किसी भी सिलेक्शन टूल से इस तरीके से सिलेक्शन बना सकते हैं, चाहे तो आप मार्क्यू टूल ले लें, चाहे आप लेसो सिलेक्शन ले लें। उसके बाद आपको इस सिलेक्शन को सेव करना है। सिलेक्शन को सेव करने के लिए हम सेलेक्ट मेन्यू में आएंगे और यहाँ से मैं इसको सेव कर सकता हूँ। तो मैं इसको ट्री के नाम से सेव कर देता हूँ। ओके पर क्लिक करेंगे, ये सिलेक्शन सेव हो गया है। आप चाहें तो आप इसको डी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद हमें वापस एडिट कंटेंट अवेयर स्केल इस पर क्लिक करके और यहाँ से जब आप इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे तो आपको वो जो सिलेक्शन था वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसको आप क्लिक करें, ये सेलेक्ट हो गया है। अब आप जब इसको स्केल डाउन करेंगे इस तरीके से, तो आप काफ़ी स्केल डाउन करने के बाद भी आप देखेंगे कि एक लेवल के बाद तो आपको फिर वहाँ पे इफेक्ट देखने को मिलेगा ही इस तरीके से, लेकिन मैंने इसको काफ़ी स्केल डाउन कर दिया है। शिफ्ट के साथ मैं करता हूँ एक बार, तो देखें बिल्कुल इसकी एज के पास आ गए हैं ये, तो भी ये प्रोटेक्टेड है। तो ये जो ऑप्शन है सिलेक्शन को सेव करने वाला, इससे काफ़ी हद तक आप उस सेलेक्टेड एरिया को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अब आप चाहें तो इसको अप्लाई कर सकते हैं और अब आप चाहें तो इस आर्टबोर्ड को भी ट्रिम कर सकते हैं। उसके लिए हम इमेज ट्रिम और यहाँ से ट्रांसपेरेंट पिक्सल्स और इन सारे चेकबॉक्स को ऑन करके ओके पर क्लिक करें, कंट्रोल जीरो प्रेस करें, जिससे कि ये फिट टू स्क्रीन हो जाएगा। तो ये थे Content Aware Tool के कुछ ऐसे टूल्स जो कि ज़्यादातर लोगों को पता नहीं होते हैं। अगर आप बताना चाहते हैं कि आपको इन टूल्स के बारे में पहले से कोई नॉलेज थी या नहीं थी, वो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। Photoshop के इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। अब हम मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।